विष्णुदेव साय, ये वो नाम है जो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेने जा रहा है। लेकिन आखिर विष्णुदेव साय जैसे जनता के बीच में, जैसे राजनेता के तौर पर हैं, क्या वो परिवार में भी वैसे ही हैं? यही जानने के लिए हम आपको लेकर के चल रहे हैं उनके परिवार में। और उनका ये सरकारी आवास है, हालांकि वो अपना अधिकतर वक्त तो अपने क्षेत्र में बिताते हैं, लेकिन क्योंकि अब यहाँ पर मुख्यमंत्री जो है की शपथ लेने जा रहे हैं, लिहाजा सिक्योरिटी प्रोटोकॉल पहले से आ गया है, सुरक्षा के इंतजाम काफी कड़े हो गए हैं, जो कि अभी तक ऐसा नहीं था। हालांकि परिवार के लोगों के लिए भी थोड़ा सा भी चीजें नई हैं, लेकिन आपको लेकर के चल रहे हैं इस सरकारी आवास के अंदर जहां पर वो अभी तक अपना वक्त गुजारते थे, लेकिन अब सीएम आवास में शिफ्ट होंगे। लेकिन फिलहाल परिवार में कौन-कौन है, चलिए देखते हैं चल के। परिवार में कुछ महिलाएं यहाँ पर नजर आ रही हैं और उनकी पत्नी भी, विष्णुदेव साय जी की पत्नी भी यहाँ पर मौजूद है और फिलहाल पूजा अर्चना चल रही है। अभी आपसे दो मिनट चाहेंगे क्योंकि अभी आप पूजा अर्चना कर रही हैं। दिनचर्या की शुरुआत कैसे ही रहती है?
हमारी दिनचर्या सुबह ईश्वर का नाम, ईश्वर का जपन करके हम सो के उठते हैं। तो हम पहले ईश्वर को ध्यान दे रखते हैं, प्रार्थना करते हैं, उसके बाद में हम उठते हैं, अपना स्नान ध्यान का कर्म करते हैं। हम साढ़े चार बजे तैयार हो जाती हैं सुबह।
सुबह साढ़े चार बजे ही आप लोग तैयार हो जाते हैं?
हम तैयार हो जाती हैं।
और विष्णुदेव जी?
साय जी अपने कार्यक्रम के अनुसार तैयार होते हैं।
अच्छा।
हाँ, यदि उनको जल्दी नहीं जाना है तो बंदे आराम से उठते हैं और अपना ब्रश वर्श करके थोड़ा न्यूज़ देखते हैं, पानी पीते हैं, योग करते हैं।
हाँ। मतलब सुबह से उठते हैं तो पहले जो है ब्रश व्रश करने के बाद न्यूज़ भी देखते हैं, न्यूज़ और अखबार भी। आप पूजा कर लीजिए, आप पूजा कर लीजिए।
हाँ, न्यूज़ न्यूज़ देखते हैं, अखबार पढ़ते हैं।
जी
हाँ, उसके बाद में उनका अगर कहीं नहीं जाना है तो फिर बाहर माता जी के साथ बैठेंगे, माता जी के साथ समय बिताएंगे।
जी।
उसके बाद कुछ लोग आ जाएंगे तो उनसे मिलेंगे,
माता जी के साथ भी वक्त बिताते हैं जब मौका मिलता है।
मौका मिलता है तो। और उसके बाद हम मंदिर चली जाती हैं।
जी जी
मंदिर से आने के बाद फिर हम अपने घर का नित्य कर्म करती हैं, जैसे कुछ काम वगैरह है, कपड़े वपड़े धोने सुखाने, वो सारा काम खुद करते हैं।
जी जी। तो और इस सबके बीच में विष्णुदेव जी, अगर आपको पूजा में विघ्न ना हो रहा हो तो अगर आपको कुछ अगर आरती आरती गानी हो तो आप कर सकते हैं, हम जो है तब तक तस्वीरें दिखाते रहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी जी।
हरि ओम ओम वनस्पति रसभूत गंधाढ गदुतमाग्रे सर्वदेवानां धूपय प्रतिग्रहतां साज्यं च वर्ति संयुक्तं योहिना योजितं मया दीपं गृहाण देवस्य त्रैलोक्यतिमिराभं सुप्रभातकाले सुगन्धित धूपबत्ती दर्शयामि। ओम गौरी गणपति देव्यै नमः, जगदम्बिकाय नमः, राधाकृष्णाय नमः, श्री रामचंद्राय नमः, भगवते शाम्ब शिवाय नमः, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं।
तो कुछ इस तरीके से रोजाना जो है दिनचर्या रहती है। तो भाभी अभी जो है आपके साथ में और कौन-कौन है?
अब भी हमारे साथ में यहाँ पे हमारे मझले देवर जी रहते हैं, साय जी से छोटे वाले।
जी, आपके साथ में?
आइए हमारी हमारी सगी दीदी जी हैं और ये साय जी की बड़ी भाभी भी हैं।
अच्छा।
हम दोनों बहन एक ही घर में हैं। ये उनके बड़े पापा जी की बड़ी बहू हैं, हम उनके चाचा की, इनके चाचा ससुर की बड़ी बहू हैं।
जी जी। अच्छा।
तो हमारा खानदान एक प्रकार से कहिएगा तो बहुत विशाल खानदान है।
जी
बारह गांव में हमारा घराना है। तो इस तरीके से
बारह बरही कहते हैं,
जी।
बारह बरही कहते हैं,
अच्छा।
बारह बरही कहते हैं।
हाँ बारह बरही के नाम से जाना जाता है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो इस तरीके से हमारा परिवार है।
और अब, अब यहाँ पर आपने पूजा अर्चना तो कर ली है, तो उसके बाद में आप लोग, क्योंकि अब दो सगी बहनें हैं, तो फिर तो घर में बैठ करके ये भी चर्चा होती है कि अच्छा ये मुख्यमंत्री बन रहे हैं, ये जो है ये नेता बन रहे हैं, ये ओहदा मिल गया, चर्चा होती है?
बहुत चर्चा होती है। अभी तो उसी का बोलबाला है, चारों तरफ से बधाइयाँ आ रही हैं और सुबह से साढ़े दस ग्यारह बारह बजे तक बस बधाइयाँ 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 फ़ोन पे चल रहा है।
जी
सामने आ रही है मिलने के लिए, उनसे मिलना हो रहा है और मीठा खा रहे हैं और इस तरीके से उनसे मिलना हो रहा है।
जी। तो आज आप ये भी जानना चाहेंगे, आइए आप बैठिए क्योंकि आपकी चाय का भी वक्त हो रहा है, तो आपसे ये भी जानना चाहेंगे दीदी, क्या मंगा रहे हैं आप?
हाँ हाँ लाओ भाई चाय बिस्कुट लाओ भाई।
कुछ खास तो नहीं है?
नहीं, खास नहीं रहता। सुबह तो मेरा बस रहता है एक हल्की कॉफ़ी।
हाँ।
हाँ, उसके बाद में नौ, मैं मेरा नाश्ता नहीं रहता है। मैं साढ़े ग्यारह बारह के बीच में दो रोटियाँ, थोड़ी चावल, सब्जी दाल, एकदम सादा भोजन रहता है हमारा।
जी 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 जी। आइए आप आइए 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 जी हाँ जी।
इस तरीके से हमारे दिन की शुभारंभ।
और जब विष्णु जी जो है जी।
ये हमारा ग्लास है, वैसे हम ग्लास में ही पीना पसंद करती हैं क्योंकि जैसे आजकल चला है आपका फाइन बोन चाइना, तो हम ये बोन चाइना मतलब हड्डी से निर्मित कप।
अच्छा। जी। तो विष्णु जी को क्या पसंद नहीं है? वो भी ग्लास में पीना पसंद करते हैं?
नहीं नहीं, वो तो भाई बाहर रहते हैं तो उनको आदत है, वो आप जिसमें भी उनको खिला पिला दें, पर मैं अपने
हाँ जी। तो क्योंकि वो प्रदेश के मुखिया जैसे अब बन रहे हैं, अभी तक वो घर के परिवार के मुखिया थे, हालांकि वो पार्टी के अध्यक्ष के तौर पर जिम्मेदारी संभाल चुके थे, तो घर के मुखिया कैसे हैं विष्णुदेव जी? अगर हम बात करें, क्योंकि प्रदेश के लोग जानना चाहेंगे, जैसे घर के मुखिया के तौर पर कैसे हैं वो?
घर के मुखिया के तौर पे भी जैसी आपने, आप यदि मिले हैं उनसे तो जैसी आप बाहर मिलते हैं वैसी घर के अंदर हैं।
जी
एक चाहे वो बच्चा छोटा हो, बड़ा हो, माता जी हो, भाई हो, बहू हो, सबके साथ सबका केयर करते हैं, सब करते हैं।
जी। ये कौन है?
ये हमारी भतीजी है।
ये भतीजी हैं। कैसे हैं चाचा जी, क्या बताएंगे?
बहुत अच्छे हैं मेरे चाचा जी, हम उनको बचपन से जान रहे हैं और मेरे चाचा जी हर हर किसी को समझते हैं। हम लोग ऐसा है कि आ, कहना चाहिए हमारी इच्छाओं से पहले मतलब ज़रूरत जो ऐसे हमारे हम होती है तो हम उनके सामने जाते हैं और वो उनको वो हमारे चेहरा देख के पहचान जाते हैं हमारे चाचा जी <laughs> ऐसे।
अच्छा, मतलब चेहरा देख के पहचान जाते हैं आप क्यों आए हैं।
हमें हम तो शुरू से ही आते जाते रहते हैं, ऐसा नहीं है। और आज वो इतने पूरे राज्य के है ना मुखिया बन रहे हैं, तो स्वाभाविक सी बात है हम अपने परिवार के साथ उनका सहयोग के लिए हम हमेशा उपस्थित रहते हैं और रहे हैं।
तो और आपकी दीदी भी हैं, विष्णु जी की भाभी भी हैं, तो आप लोगों को जब जानकारी मिली कि ऐसा कुछ सुनने में आया था कि रेस में है, मुख्यमंत्री बनेंगे?
जी जी, ये तो अंदाज़ा था, है ना,
जी।
क्योंकि बहुत पहले से इनका नाम चल रहा था। तो भाई सबकी इच्छा होती है कि परिवार से कोई बहुत बड़ा इंसान बने, है ना। तो हम लोग सब लोग उसी हिसाब से मेहनत भी किए, भगवान से पूजा भी किए, प्रार्थना किए अपने महादेव से। और हमारे गांव में भी सबको ये था कि हमारे गांव घर से कोई मुखिया बने, है ना। तो हमारे गांव वाले बहुत अच्छे हैं, घर गांव में शिव मंदिर।
पूरे गांव ने पूजा कर ली। आपसे जानना चाहेंगे, जिस समय यहाँ पर विधायक दल की बैठक चल रही थी, क्या आप लोग पूजा पाठ में बैठे हुए थे क्या?
नहीं, पूजा तो मैं नहीं बैठे थे, पर हम पूजा में बैठाए थे।
अच्छा, आप पूजा में बैठे थे?
हाँ, हम पूजा में बैठाए थे। और हमारे जो हमने बताया कि बाराबरी में हमारा गांव है, घर है, तो हम हमारा जो बेटा है, ये बेटियां हैं, ये ग्यारहवीं पीढ़ी हैं।
जी। जी, अच्छा,
हाँ, जहाँ से हमारा वंश वृक्ष शुरू बनाया गया है उसमें हमारे बच्चे ग्यारहवीं पीढ़ी है। तो तीसरे नंबर ऊपर से तीसरे नंबर में हमारे जो कुछ हमारे दादा परदादा जो भी रहे होंगे, वो जब उनको बोलते बताते हैं कथा में कि उनको बाघ ग्रस्त कर लिया।
अच्छा,
हाँ, तो वो मरणासन जब हुए तो उन्होंने आशीर्वाद दे के गए और वो देवतुल्य हो गए। तो हमारा बारह बारी उनको सरदार बूढ़ा के नाम से पूजा करता है।
अच्छा,
और बारह बारी हमारे ही नहीं, सारे अनेक जातियां उनको मानते हैं। तो हमने सरदार बूढ़ा से भी प्रार्थना करी और पूरी हो गई।
प्रार्थना तो पूरी हो गई है,
वो बोले कि बिल्कुल बेटा बन रहा है सीएम करके। और
तो आपको कब अंदाजा लग गया था? नाम के अनाउंसमेंट से पहले ही अंदाजा लग गया था कि
हम, हम, हमको फोन आया कि भाभी जी आप कहाँ हैं? तो हमने कहा बगिया में। बोले अरे आप जब तक रायपुर नहीं पहुंचोगे घोषणा नहीं होगा, आपके कारण घोषणा रुका हुआ है। तो बोले हम मजाक नहीं, आप पहुंचो रायपुर। तो हम लोग रास्ते में थे और हम, हमें कोशिश, हमने कोशिश करी कि हम बारह बजे से पहले रायपुर पहुंचे, पर नहीं हो पाया।
मतलब आधिकारिक तौर पर घोषणा बाद में हुई है, लेकिन आप, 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 आप क्या आपने बधाई पहले दे?
बधाई पहले दी? साय जी का फोन आया साढ़े बारह बजे कि बोले कि हम कार्यालय के लिए निकल रहे हैं, बैठक के लिए निकल रहे हैं। और मैंने बोला साय जी बहुत बहुत बधाई हो, आप सीएम बन रहे हैं।
अरे ये, ये कैसे आपने बधाई? आपको, आपको जो है कहाँ से, कहीं पर जो है बीजेपी आला नेतृत्व से आपके पास तो नहीं जानकारी आ गई थी?
अब वो ऊपर वाले से जानकारी आ गई थी, क्योंकि वाकई में जब हम हमारे यहाँ एक अभी चार पाँच साल हुआ है बगिया में शिव मंदिर है, हम उनके, हमने ही उनका नामकरण किया फलेश्वर नाथ महादेव। तो हम, हमारी भक्ति जो भी है, हम लोग जब पूजा करते हैं, जो भी मन में बोलते रहते हैं कि बाबा जी हमको अब ये चाहिए, तो उस समय तुरंत एक बेल का पत्र गिरा और फूल गिरा। और हमारी सहयोगी वो जो हमारे कार्यकर्ता रही, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता रही, ये हमारे महादेव मंदिर में माला बनाने का काम कर, हमारे मदद करते
हाँ। वहाँ बेलपत्र गिर गई थी।
हाँ, बेल पत्ती भी, फिर वो धतूरा का फूल हम लोग चढ़ाए थे, वो दोनों एक साथ गिरा।
ये तो कुछ फिल्मी में, जैसे फिल्मों में हम देखते हैं कुछ उस तरह से कि भगवान जी की पूजा कर रहे हैं, मनोकामना आपने मांगी, फूल गिर गया, आपकी मनोकामना पूरी हो गई, ये तो कुछ वैसे ही हो गया।
नारा लगाया हर हर महादेव। और उसके बाद में हमने कहा कि टीचर साहब तो सीएम बनी गए। और तब हम वहाँ से जब निकले हैं तो मैंने साहब जी को पहले ही बधाई दी कि सर जी आप बिल्कुल निश्चिंत होकर जाइए।
तो उनका रिस्पॉन्स क्या था कि अभी तो यहाँ अनाउंसमेंट नहीं हुआ, आप बधाई दे रहे हो?
नहीं, उन्होंने बोला धन्यवाद।
अच्छा, उन्होंने भी धन्यवाद भी कर
उन्होंने धन्यवाद करा क्योंकि उनको हमारी पूजा पे बहुत भरोसा है इसलिए तो आज तक हम इस तरीके से पति पत्नी संसदीय क्षेत्र चला लिए इतने सालों से, और वो प्रदेश अध्यक्ष रहे तो बहुत बार उनका बैठक इतना रहता था, इधर कार्यक्रम सौंपे हैं उसमें हजारों की भीड़ है और बिना तैयारी के हमको भेज देते थे।
तो जब वो, जब आपको जानकारी मिली उस वक्त घर का क्या माहौल था? क्योंकि वो तो प्रदेश कार्यालय में थे, हम लोग वहां पर थे, वहां तो जश्न मन रहा था, यहाँ पर
यहाँ पे बैठे थे और वहाँ संयोग है कि उस दिन जो हमें हमारे क्लास टीचर रहे हैं और सृजन राम भगत जी, ये जो एडिशनल एसपी भी हो गए हैं, अब अभी कांकेर में पदस्थ हैं, तो वो बैठे हुए थे, उनके साथ हम बैठे थे और बोले बहन बहुत अच्छा लग रहा हो जाएगा ना।
जी जी अच्छा। जी
मैं बोले दादा निश्चिंत रहिए, आप मेरे गुरु हैं और मैं आपके सामने बैठी हुई और एक साथ बैठे हैं तो संभव है कि बिल्कुल हो जाएगा, अब बस तैयारी करिए।
हाँ जी जी
और जब तक हम बात कर रहे थे दादा को चाय पानी पिलाया, खबर आई और मैंने बोला दादा हो गया, बोले हर हर महादेव।
तब तक खबर आ गई, हर हर महादेव के नारे लग गए।
बहुत, मतलब सब कोई हर जगह, हम लोग जहाँ जहाँ रहते हैं बेटियाँ, हर के घर में खुशी छा गई, मतलब आस पड़ोस वाले सब कोई बधाई हो मैडम, बधाई हो बहन, भाभी करके सब आ गए।
और जब वो घर पे पहुंचे हैं, क्योंकि जब वो यहाँ घर से निकले थे उस समय तो आप लोग यहाँ पर नहीं थे, कयास लग रहे थे कि मुख्यमंत्री बनेंगे, जब घर पहुंचे तब तक तो आप लोग पहुंच गए होंगे, क्या था?
अब पहुंच गए थे।
जी, फिर क्या तस्वीर?
हमने यहाँ तैयारी कर रखी थी और लोगों का भीड़ तो जमावड़ा तो लग चुका था और हमने व्हाट्सएप के माध्यम से, फ़ोन के माध्यम से अपने बगिया का भी समाचार प्राप्त किया कि वहाँ भी हमारे गांव ग्रामीण वाले सभी आ गए हैं और वहाँ भी भीड़ लग चुकी है।
जी
माता जी को, देवरानी को और हमारे देवर जी को खाली बधाइयाँ मिल रही हैं। फिर यहाँ पे हमने द्वार पे रंगोली बनाया, बनवाया, कलश सजाया, आरती सजाई और दस साढ़े दस ग्यारह बज गए उनके आगमन तक के लिए।
जी अच्छा।
तब तक भीड़ लगी रही और बहुत
अच्छा, एक चीज बताइए, हम लोग जब यहाँ पर चर्चा कर रहे थे, हम लोग तो कई सारे नामों पर चर्चा कर रहे थे, उसी में से विष्णुदेव जी का एक नाम था, आप तो लगता है जो है कुछ ताल भी मिला देते। आ, विष्णुदेव जी का भी नाम था, एक अमित शाह जी का एक बयान चर्चा में आ रहा था कि आप इनको जिता दीजिए, बड़ा आदमी मैं बना दूंगा।
बनाऊंगा। तो हमने वही कहा था महादेव जी आप अमित शाह जी को माध्यम बना के बुलवा तो दिए हैं, तो उनका टिक भी टिकट भी आपने लिया है, जीत आप भी रहे, आप ही रहे हो, मुख्यमंत्री आप ही बन रहे हो। तो हमें तो पूर्ण भरोसा था कि अमित शाह जी जो कहे हैं वो उनके माध्यम से कहते हैं।
तो अब आप क्योंकि परिवार के कई सारे लोग हैं, आपसे एक एक करके जान, जानना चाहूंगा, विष्णुदेव जी परिवार में कैसे और प्रदेश से अब क्या अपेक्षाएं आपकी?
अभी तो कहिए अपेक्षा तो बढ़ गई है, है ना। अब पहले क्या थे, अपने स्तर तक थे, केंद्रीय मंत्री थे रायगढ़ से जशपुर जी, लेकिन अब सबकी अपेक्षाएं बढ़ गई हैं कि हम जो सोच रहे हैं हमारा सारा कार्य हो जाए, है ना, और उसमें हम लोगों को उनको सहयोग करना पड़ेगा।
आपकी क्या अपेक्षा? परिवार के मुखिया के तौर पर तो आप सालों से जो है उनको उनके साथ में रही हैं, भागीदारी आपकी रही है, अब क्या अपेक्षा, क्योंकि अब उनकी जिम्मेदारी अलग है।
बढ़ गई है। कल हम इसी पे बात कर रहे थे, क्षेत्र छोटा था तो हम तो संभाल लिए और जैसे से हमने बताया कि हमारा भी कार्यक्रम बनते रहते हैं और उसी बीच अचानक सैजी भी उसी डेट में कार्यक्रम दे रखे हैं और अचानक उनका बैठक इधर लग जाता है तो बोलते हैं कि तुम्हारा आज कहाँ है, तो सर मेरा तो इधर फंसा हुआ है, तो बोले तुमको वहाँ भी अटेंड करना पड़ेगा। तो वही मैं सोच रही थी अगर इस बार ऐसे हो गया तो इस ज़िले से इस ज़िले तक भागना मेरे बस की बात नहीं है। तो हमने तो ये कर रखा है कि हम उसी जगह के किसी मुख्य मुख्य व्यक्तियों की एक टीम बनाएंगे और यदि हम नहीं पहुँच पा रहे हैं तब तक अगर साय जी भी नहीं पहुँच रहे हैं तो आप इस तरीके से वहाँ को निभा पाओ कि शायद
कुछ उसी तरीके से जैसा कि अगर परिवार में वो नहीं है और आप भी कहीं बाहर हैं तो आपने भतीजी को या भाभी को किसी को जिम्मेदारी दे दी उसी तरीके से।
हाँ, उसी तरीके से हम अपने हर जनता के बीच में से ही चयन करेंगे और उनको उनको माध्यम बना करके, उनको महत्वपूर्ण बना करके हम आगे का काम।
एक भतीजी होने के नाते, एक युवा होने के नाते आप क्या अपेक्षा कर रही हैं?
मैं चाहती हूँ कि जिस प्रकार वो परिवार को इतने अच्छे से संभाले हैं, उसी प्रकार इतने बड़े जो उनका अब तो पूरा परिवार हो गया, पूरा देश उनका परिवार है, तो पूरे परिवार के देखिए हंड्रेड परसेंट तो हम किसी को खुश नहीं कर सकते, तो फिर भी हम चाहेंगे जिनकी जहाँ ज़रूरत हो और उनकी आवश्यकता है तो उसको वो पूर्ण करें।
उसको पूर्ण करें। अभी वैसे अब तो आप लोगों का घर भी शिफ्ट हो जाएगा क्योंकि ये इसमें तो सालों तक रहे हैं, अब तो मुख्यमंत्री आवास में उसकी भी तैयारी शुरू कर दी होगी कि कैसे सजाना है।
हाँ, तैयारी तो है, क्योंकि बोलते हैं ना जब तक आप जिस जगह पे वो जगह आपका हो जाता है, तो हम अपने अनुसार उसको बिल्कुल सजा के रखेंगे। और जिस तरीके से हमारा गांव का घर बगिया, वो भी हमारी जनता के लिए, सभी के लिए खुला रहता है, यहाँ भी सभी के लिए खुला हुआ है। हम देवेंद्र नगर में थे, दिल्ली में भी रहे हैं, तो हमारे यहाँ हजारों हजार बीमारी हमने ठीक कराया है, पेशेंटों की देख रेख करी है, सभी की देखभाल करी है। वो तो मुझे लगता है सीएम हाउस में भी वही होने वाला है।
वही होने वाला है और वही जो है प्रदेश की जनता भी अपेक्षा कर रही है और समझा जा सकता है कि किस तरीके से परिवार की अपनी अपेक्षाएं हैं, लेकिन उनको पता है कि जिम्मेदारी बढ़ी है तो फिर जो है जिम्मेदारी का जो अभी तक निर्वहन किया जा रहा था वो उसी तरीके से किया जाएगा। लेकिन हाँ, पहले जितना वक्त मिल जाता है या फिर उसमें से थोड़ी सी कमी जरूर आएगी, लेकिन परिवार की अपनी अपेक्षाएं हैं। लेकिन एक महत्वपूर्ण चीज कि जनता ने, नेताओं ने भले ही बधाई बाद में दी हो, लेकिन उनकी पत्नी ने उनको जीत की बधाई पहले ही दे दी थी, जीत की क्या मुख्यमंत्री बनने की बधाई पहले दे दी थी, और ये अपने आप में काफी रोचक है। तो फिलहाल हम बात कर रहे थे विष्णुदेव साय जो कि छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री, उनके परिवार वालों से, और कुछ इस तरीके से इस वक्त परिवार का है माहौल। ये तस्वीरें अपने आप में बहुत कुछ बयां करती हैं कि एक परिवार के मुखिया के तौर पर वो कैसे रहे हैं और अब प्रदेश के मुखिया के तौर पर वो क्या कुछ करने का योजना है और किस तरीके से परिवार का सहयोग बना हुआ है। सहयोगी कैमरा पर्सन जितेंद्र सिंह के साथ अंकित गुप्ता, ABP news, रायपुर।